हम लोग इससे पहले वाले वीडियो में क्षार तक अम्ल और क्षार का उपयोग के बारे में हम बताए थे कि अम्ल का उपयोग कहाँ होता है, घरेलू उपयोग क्या है, औद्योगिक उपयोग क्या है। उसी तरह से क्षार का भी हम घरेलू उपयोग और औद्योगिक उपयोग के बारे में बताए थे। अब यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे लवण के बारे में। लवण के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे कि लवण है क्या, लवण का उपयोग कहाँ करते हैं, लवण बनाया कैसे जाता है, तैयार कैसे किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर पहला पॉइंट होता है कि लवण क्या है, लवण है क्या। तो लवण को इंग्लिश में हम लोग साल्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साल्ट। यह एक रासायनिक यौगिक है जो अम्ल और क्षार के रिएक्शन से बनता है। अम्ल और क्षार के रिएक्शन से जो नया पदार्थ बनता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? लवण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अम्ल एवं क्षार के रिएक्शन से जो नए पदार्थ बन जा, बनता है उसे हम लोग लवण कहते हैं। जैसा कि हम लोग अम्ल का रासायनिक गुण और क्षार का यानी भस्म का रासायनिक गुण दोनों में हम पढ़ा चुके हैं। पढ़ा है ना कि अम्ल क्षार या भस्म से अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाता है। पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं? या हम पढ़े हैं कि भस्म अम्ल से अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाता है। तो बात यहाँ पर होती है कि लवण है क्या। तो लवण एक रासायनिक यौगिक है जो अम्ल और क्षार या अम्ल या भस्म के अभिक्रिया के फलस्वरूप बनता है। अम्ल एवं क्षार के रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बनता है, वो क्या कहलाता है? लवण कहलाता है। जैसे मैं यहाँ पर देख लीजिए, sodium hydroxide N A O H, N A और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। यहाँ पर ध्यान से सुनिए, हम क्या बोले थे कि क्षार एवं अम्ल के रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो पदार्थ बनता है उसे हम लोग लवण कहते हैं। या ऐसे बोल सकते हैं, लवण एक रासायनिक पदार्थ यौगिक है जो क्षार एवं अम्ल या अम्ल एवं क्षार के रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बनता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? लवण कहते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो है से क्या है, एक क्षार है। क्या है? और ये क्या है? अम्ल है। ये पूछ रहा है कौन सा क्षार है, तो हम लोग बोलेंगे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है। क्या है? ये कौन सा अम्ल है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है। तो क्षार और अम्ल अभिक्रिया करता तो क्या बनाता है? लवण तथा जल बनाता है। तो ये जो लवण बन रहा है, कौन सा लवण बन रहा है, ध्यान से देखिएगा। तो हम बताए थे कि यहाँ पर हाइड्रोजन से अधिक क्रियाशील सोडियम होता है, इसलिए सोडियम को विस्थापित कर देता है। ओ सॉरी, हाइड्रोजन को सोडियम विस्थापित कर देता है और इसका जगह स्वयं ले लेता है। तो यहाँ पर बन जाता है N A C इसको विस्थापित कर दिया तो क्या हो गया? NaCl। अब इधर वाला में बच गया OH और इधर बच गया H। अब ये दोनों आपस में रिएक्शन करके H H H two हो गया ना बाबू, और वो जल का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे जो नया यौगिक बन के तैयार हो रहा है ये एक रासायनिक यौगिक है जो क्या होता है? लवण होता है। क्या होता है? अब इस लवण में न तो इस क्षार का कोई गुण मौजूद होगा और न ही इस अम्ल का गुण मौजूद होता है। दोनों जो आपस में रिएक्शन करते हैं तो दोनों उदासीन हो जाते हैं। दोनों क्या होते हैं? उदासीन। कहने का मतलब क्या है? न तो इसका गुण इसमें मौजूद है और न ही इसका गुण इसमें मौजूद है। समझ में आया? ये बिल्कुल न्यूट्रल हो जाता है। क्या हो जाता है? न्यूट्रल हो जाता है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं लवण। क्या बोलते हैं? कोई दिक्कत है? लवण समझ में आ गया? अम्ल एवं क्षार के रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो नया पदार्थ बनता है उसे हम लोग लवण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोई दिक्कत? अब यहाँ पर हम लोग सामान्य लवण बनाने की विधियाँ देखेंगे कि सामान्य सामान्य लवण किस तरह से बनाए जाते हैं, है ना। तो पहला है धातु तथा अम्ल के अभिक्रिया से लवण प्राप्त होता है। यानी धातु और अम्ल का जब रिएक्शन कराया जाता है तो रिएक्शन के फलस्वरूप जो पदार्थ बनता है वो क्या होता है? लवण होता है। क्या होता है? जैसे कि यहाँ पर आप देख लीजिए जिंक और सल्फ्यूरिक अम्ल। जिंक क्या है? धातु है, और सल्फ्यूरिक क्या है? सल्फ्यूरिक अम्ल है ना। तो यहाँ पर जिंक को जब सल्फ्यूरिक अम्ल से रिएक्शन कराया गया तो जिंक सल्फेट बनाया। क्या बना? और जिंक सल्फेट के साथ यहाँ पर हाइड्रोजन गैस विस्थापित हो जाता है तो हाइड्रोजन गैस देता है। ये हम पहले भी पढ़ाए हैं। अम्ल का रासायनिक गुण में आप पढ़ चुके हैं। अम्ल का रासायनिक गुण में आप पढ़ चुके हैं कि अम्ल धातु से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देता है, पढ़ा है ना। तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस दे रहा है ये, और ये जो नया पदार्थ बन रहा है, ये वाला जो यौगिक बनता है, ये यौगिक क्या कहलाता है? लवण कहलाता है। क्या कहलाता है? कोई दिक्कत? दूसरा में देखिए मैग्नीशियम को जब हम लोग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया कराएं तो यहाँ पर मैग्नीशियम क्लोराइड तथा क्या बना? हाइड्रोजन गैस देता है। तो यहाँ पर ये भी क्या है? लवण है। कॉपर को जब सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कराए तो क्या किया यहाँ पर? कॉपर सल्फेट बना। क्या बना? और यहाँ पर बना जल और सल्फर डाई ऑक्साइड बनता है, ये है ना। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि धातु को जब अम्ल से अभिक्रिया कराया तो क्या बन रहा है? लवण बनकर तैयार हो जा रहा है। क्या हो रहा है? कोई दिक्कत? आगे देखते हैं। दूसरा देखिए, धातु तथा अधातु को गर्म करने पर लवण बनता है। यानी धातु और अधातु को जब एक साथ गर्म कर दिया जाता है तो गर्म करने पर जो नया पदार्थ बनता है वो होता है लवण। क्या होता है? जैसे कि यहाँ आप देखिए, NaCl plus chlorine Cl है ना? सोडियम और क्लोरीन को जब गर्म किया जाता है तो गर्म करने पर सोडियम क्लोराइड बनता है। क्या बनता है? Sodium chloride. यहाँ संतुलित करने के लिए दो लगा दी इसमें, यहाँ दो था ना जी, तो दो से गुना करेंगे तो जब दो से इसमें गुना करें तो सोडियम में भी दो से गुना करना होगा, तो सोडियम में भी दो से गुना हो तो यहाँ भी दो से गुना किए। तो संतुलित करने के लिए हम्म, हम लोग पहला लेसन के वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर उसको नहीं बताएँगे। आगे देखिए, फेरिक और जब क्लोरीन से अभिक्रिया किया, दोनों को एक साथ गर्म किया गया तो क्या बना? फेरिक क्लोराइड बना। क्या बना? उसी तरह से एल्युमिनियम क्लोरीन से क्लोरीन के साथ गर्म किया गया तो क्या बना? एल्युमिनियम। तो यहाँ पर आप बगल में नाम लिख लिया कीजिए, चूंकि आगे आएगा इसका नाम पढ़ने में आसानी हो जाएगा आप लोग को, है ना। इसके बगल में नाम लिख लिया कीजिए कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, सो है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि धातु को जब अधातु से गर्म किया जा रहा है तो क्या बन रहा है? तो सामान्य लवण बन सकता है कि नहीं बन सकता है? कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा ये आप देखेंगे, धातु के ऑक्साइड एवं हाइड्रोक्साइड अम्ल से अभिक्रिया कर लवण प्रदान करते हैं। धातु का ऑक्साइड हो या हाइड्रोक्साइड हो, अगर उनको हम अम्ल के साथ अभिक्रिया कराएंगे तो अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या मिलेगा हमको? लवण मिलता है। क्या मिलता है? लवण तथा जल मिलता है। लवण तथा क्या मिलता है? तो हम यहाँ लवण प्रदान करते हैं क्योंकि लवण प्राप्त करने के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। यहाँ देखिए, जैसे मैं यहाँ पर देखिए धातु को, धातु का ऑक्साइड एवं हाइड्रोक्साइड है, ये अम्ल है। अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या बनना चाहिए? लवण और जल बनना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग धातु ले लिए हैं जिंक, और यहाँ पर लिए हैं क्या? ओ सॉरी, ये जिंक ऑक्साइड हो गया। तो क्या हुआ? जिंक जो है सो धातु का ऑक्साइड है, ये कॉपर है, कॉपर भी धातु का ऑक्साइड है। तो जिंक ऑक्साइड को जब हम लोग सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कराते हैं तो अभिक्रिया के फलस्वरूप यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पे हाइड्रोजन को जिंक विस्थापित कर देता है और Z N S O four यानी जिंक सल्फेट तथा जल बनाता है। क्या बनाता है? तो जिंक सल्फेट क्या है? लवण है। देखिए एक बात और ध्यान से सुनिए, लवण में ना तो आपका H मिलेगा नहीं OH मिलेगा, ना तो आपको H मिलेगा और नहीं, देखिए ध्यान से H है OH है, जिसमें H होता है वो अम्ल, जिसमें OH होता है वो क्षार होता है। अब देखिए कॉपर ऑक्साइड, कॉपर इसको भी सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया कराएं तो क्या बना? कॉपर सल्फेट तथा जल बन रहा है। तो कॉपर सल्फेट क्या है? एक प्रकार के लवण है। अब यहाँ पे देखिए फेरिक हाइड्रोक्साइड है, और यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया कराए तो क्या बना? फेरिक क्लोराइड बना और तथा जल का निर्माण हुआ। क्या हुआ? तो फेरिक क्लोराइड भी क्या है? लवण है। उसके बाद जिंक हाइड्रोक्साइड को हम लोग अभिक्रिया करें सल्फ्यूरिक अम्ल से तो क्या बना? जिंक सल्फेट तथा जल का निर्माण हुआ। तो हर एक स्थिति में क्या बन रहा है? लवण बन रहा है। क्या बन रहा है? तो लवण प्राप्त ऐसे भी हम कर सकते हैं कि नहीं? आगे देखिए, चौथा है क्षारीय ऑक्साइड जब अम्लीय ऑक्साइड से अभिक्रिया करता है तो लवण प्राप्त होता है। जब क्षारीय ऑक्साइड को अम्लीय ऑक्साइड से अभिक्रिया कराएँगे तो दोनों मिल करके लवण देता है। क्या देता है? जैसे हम यहाँ पर सोडियम ऑक्साइड देखिए और यहाँ पर सल्फर ऑक्साइड देखिए, है ना। यहाँ पर दोनों आपस में रिएक्शन किए तो क्या बना? सोडियम सल्फेट बना ना। क्या बना? तो सोडियम सल्फेट क्या होता है? लवण होता है। तो यहाँ पर क्षारीय ऑक्साइड और अम्लीय ऑक्साइड, देखिए ध्यान से, ये धातु का ऑक्साइड है तो धातु का ऑक्साइड क्या होता है? क्षारीय होता है। और ये सल्फर अधातु है तो अधातु का ऑक्साइड है, तो अधातु का ऑक्साइड क्या होता है? अम्लीय होता है। तो अम क्षारीय और अम्लीय आपस में रिएक्शन करते लवण ही ना बनेगा जी। तो उसी तरह से यहाँ पर क्षारीय ऑक्साइड और अम्लीय ऑक्साइड आपस में रिएक्शन क्या बनता है? क्या बनाता है? लवण बनाता है। क्या बनाता है जी? चलिए आगे अब देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर अब पांचवा में हम धातु के कार्बोनेट अम्ल से अभिक्रिया कर लवण देते हैं। जो धातु के कार्बोनेट होते हैं, कार्बोनेट पहचानने का तरीका क्या है? तो सी ओ थ्री रहेगा। क्या रहेगा? जिसमें सी ओ थ्री लगा रहेगा वो कार्बोनेट कहलाता है। जिसका जैसे मैं यहाँ जिंक में लगा तो जिंक कार्बोनेट है ये, यहाँ कैल्शियम में लगा तो कैल्शियम कार्बोनेट है ये, है ना। तो सी ओ थ्री रहेगा तो उसको कार्बोनेट पढ़ना है। क्या पढ़ना है? तो यहाँ पर देखिए जिंक कार्बोनेट, यहाँ लिखा हुआ है कि धातु के कार्बोनेट अम्ल से अभिक्रिया करके लवण देते हैं। तो यहाँ पर धातु के कार्बोनेट है, जिंक धातु है और सी ओ थ्री है तो कार्बोनेट है, तो धातु कार्बोनेट है ना, कैल्शियम भी कार्बोनेट है, सी ओ थ्री क्या है, सॉरी कैल्शियम धातु है और सी ओ थ्री क्या है, कार्बोनेट है। तो ये धातु कार्बोनेट ये भी है, धातु कार्बोनेट ये भी है। इसको जब रिएक्शन हम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से करा रहे हैं तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से रिएक्शन करने के बाद क्या हुआ, तो जिंक सल्फेट बना। क्या बना? तो जिंक सल्फेट क्या है, लवण है। क्या है? और कार्बन डाइऑक्साइड जल देता है। उसके बाद देखो यहाँ ध्यान से, कैल्शियम सल्फेट यहाँ बनता है, तो कैल्शियम सल्फेट भी क्या है, लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और जल देता है। तो इस प्रकार से हम लोग देखें सामान्य लवण बनाने के विधियाँ। अब हम लोग देखेंगे जो महत्वपूर्ण लवण जो होते हैं उनको बनाने की विधियाँ आगे देखेंगे, ठीक है। इसको उतार लीजिए आप लोग।
सामान्य लवण बनाने की विधि देख लिए थे, अब हम लोग देख रहे हैं अम्लीय लवण बनाने की विधि। क्या है? अम्लीय लवण बनाने की विधि। यहाँ क्या कर रहा है कि जब अम्ल में उपस्थित हाइड्रोजन परमाणु, हम लोग जानते हैं कि सभी अम्ल में हाइड्रोजन परमाणु विद्यमान होता है, तो वही कह रहा है कि जब अम्ल में उपस्थित हाइड्रोजन परमाणुओं को किसी धातु, किसी धातु या धातु के समान व्यवहार करने वाले मूल के द्वारा आंशिक रूप से विस्थापित किया जाता है तो इसके फलस्वरूप प्राप्त लवण को अम्लीय लवण कहा जाता है। ध्यान से समझिएगा, क्या बोल रहा है कि अम्ल में उपस्थित हाइड्रोजन को आंशिक रूप से विस्थापित किया जाएगा। किसके द्वारा? या तो धातु होगा या धातु के जैसा काम कर रहा होगा, तो उसके द्वारा विस्थापित करने पर जो नया लवण बनता है वो लवण अम्लीय लवण होता है, क्योंकि उसमें हल्का अम्ल की अंश रह जाता है, अम्ल की मात्रा रह जाता है, इसीलिए उसे अम्लीय लवण कहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर देख लीजिए, सल्फ्यूरिक अम्ल को सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया कराया गया, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करने के बाद यहाँ से हाइड्रोजन जो होता है से आंशिक रूप से विस्थापित होता है, पूर्णतः विस्थापित नहीं होता है। देखिए यहाँ पर एक हाइड्रोजन मौजूद है ना अभी भी, तो पूरी तरह से विस्थापित हुआ ही, सोडियम द्वारा पूरी तरह से इसका विस्थापित नहीं ना हो पाया है जी, ये आंशिक रूप से विस्थापन हुआ है। तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन मौजूद रह गया, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन जब मौजूद हो गया तो ये क्या हो गया, ये अम्ल की मात्रा हो गया, अम्ल की मात्रा हुआ ना जी। तो यहाँ जो लवण बन रहा है sodium bisulphate, sodium bisulphate है, और सोडियम बाइसल्फेट क्या होता है, अम्लीय लवण होता है। क्या होता है? तो यहाँ पर जो लवण प्राप्त हो रहा है वो अम्लीय लवण प्राप्त हो रहा है। क्या, कौन सा लवण प्राप्त हो रहा है? तो अम्लीय लवण प्राप्त करने के लिए कोई दिक्कत है? क्या करेंगे हम, कोई अम्ल में विद्यमान जो हाइड्रोजन परमाणु होते हैं उन हाइड्रोजन परमाणु को किसी धातु या धातु को जैसा व्यवहार करने वाला समान रूप से मैंने व्यवहार करने वाला मूलकों द्वारा आंशिक रूप से विस्थापित किया जाता है। आंशिक रूप से मैंने पूरी तरह से इसको विस्थापित नहीं कर पाता है तो उसको आंशिक रूप से कहते हैं। क्या कहते हैं? तो आंशिक रूप से विस्थापित करने के फलस्वरूप बने नए लवण को हम लोग क्या बोलते हैं? अम्लीय लवण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अम्लीय लवण बोलते हैं। उसके बाद यहाँ देख लीजिए, ये है आर्थोफॉस्फे फॉस्फेरिक एसिड। क्या है? आर्थोफॉस्फेरिक एसिड है ये। क्या है? H three P O four.
H three P O four को क्या बोलते हैं हम लोग? ऑर्थोफॉस्फेरिक एसिड को जब हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराएं तो यहाँ भी ध्यान से देखो तो ये क्या कर रहा है, हाइड्रोजन को पूर्णतः विस्थापित नहीं किया, हाइड्रोजन के एक अणु को विस्थापित कर दिया, बाकी दो अणु इसमें है, है ना, है कि नहीं है? तो यहाँ पर ये भी जो बना वो क्या बन रहा है, अम्लीय लवण है। क्या है? अब यहाँ भी देखो, इसको भी अगर हम लोग इससे अभिक्रिया कराते हैं तो अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या बन रहा है, यहाँ पर हाइड्रोजन विद्यमान है ना जी, हाइड्रोजन विद्यमान है कि नहीं? तो ये भी क्या हो गया, अम्लीय लवण हो गया। और ये क्या है, जल। कोई दिक्कत है? तो इस तरह से हम लोग अम्लीय लवण प्राप्त करते हैं। अब हम लोग देखेंगे भौष्मिक लवण। क्या देखेंगे? चलिए अब हम लोग यहाँ भौष्मिक लवण बनाने के लिए देखेंगे भौष्मिक लवण बनाने की विधियाँ। देखो, जब किसी अम्ल द्वारा किसी भस्म का आंशिक रूप से उदासीनीकरण होता है, अम्ल के द्वारा जब हम लोग भस्म को उदासीन करते हैं तो वो आंशिक रूप से यदि उदासीनीकरण होगा तो इसके फलस्वरूप प्राप्त लवण को भौष्मिक लवण कहते हैं। क्या कहते हैं? किसी अम्ल द्वारा किसी भस्म का आंशिक रूप से उदासीनीकरण हो रहा है, यानी भस्म में उपस्थित हाइड्रोक्साइड आयन को आंशिक रूप से विस्थापित करके उदासीनीकरण करता है, तो इसके फलस्वरूप यानी इस अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त लवण को भौष्मिक लवण कहेंगे। क्या कहेंगे? यहाँ पर देखो लेड टू हाइड्रोक्साइड है, क्या ये PbOH का होल्ट वाइज, PbOH का क्या है, और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो यहाँ पर क्या ये एक प्रकार क्या है, भस्म क्या है, और ये है अम्ल, क्या है, अम्ल है। तो भस्म का नाम क्या है, लिख लीजिएगा, lead two hydroxide, lead two hydroxide है ना, हाइड्रोक्साइड है। इसको जब हम लोग अम्ल से अभिक्रिया कराए तो ये क्लोरीन से ये जो होता है आंशिक रूप से विस्थापन होता है, मानो OH का एक अणु विस्थापित होता है, OH का एक ही अणु विस्थापित होता है, एक अणु इसमें मौजूद है, देखो यहाँ पे है ना, है कि नहीं है? और एक अणु हाइड्रोजन के साथ मिला तो H2O बन गया, बनेगा नहीं बनेगा? तो यहाँ जो लवण बन रहा है ये लवण क्या है, भौष्मिक लवण है। क्या है? भौष्मिक लवण है, है ना। इसका नाम है lead chloride hydroxide, lead chloride hydroxide, और प्लस में जल का निर्माण होगा। ये तो जाहिर सी बात है कि अम्ल और क्षार मिलेगा तो लवण और जल बनना तय है।
तो यहाँ जो लवण बन रहा है, इस लवण में क्षार का गुण मौजूद है, ओ एच। ओ एच है ना, हम बताए थे कि जिसमें एच रहेगा वो अम्ल होता है और जिसमें ओ एच होता है क्या होता है। तो इससे पहले जो हम देख रहे थे उसमें अम्ल में विद्यमान हाइड्रोजन का आंशिक रूप से विस्थापित हो रहा है, लेकिन लवण जो बन रहा था उसमें हाइड्रोजन विद्यमान था कि नहीं था, इसलिए वो अम्लीय लवण था। और इनमें ओ एच विद्यमान रह रहा है, क्या विद्यमान रह रहा है? तो ओ एच किस में रहता है? क्षार में रहता है, भस्म में रहता है, तो इसलिए क्या है ये भौष्मिक लवण है। क्या है? समझ में आ गया ना? इसका नाम क्या है? लेड क्लोराइड हाइड्रोक्साइड, और जल का निर्माण तो होगा ही। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे bismuth hydroxide, bismuth B I को बिस्मथ बोलते हैं, ओ एच को हाइड्रोक्साइड बोलते हैं ना। तो बिस्मथ हाइड्रोक्साइड को जब हम लोग अमोनिया से रिएक्शन कराते हैं, N H N O three से अभिक्रिया कराते हैं, तो अभिक्रिया करने के बाद क्या बनता है? तो bismuth hydro ओ सॉरी बिस्मथ ऑक्सीनाइट्रेट बनाता है। क्या बनाता है? बिस्मथ ऑक्सी नाइट्रेट बनाता है, जिसका सूत्र होता है बी आई ओ एच का whole twice into N O three, N O. ये हुआ, ये भी भौष्मिक लवण है क्योंकि उनमें ओ एच का गुण मौजूद है। ओ एच का गुण मौजूद है ना जी। यहाँ ओ एच का तीन अणु से यहाँ पर एक अणु विस्थापित हो, ओ एच का दो अणु बना, बचा कि नहीं बचा? तो यहाँ पर ओ एच का आंशिक विस्थापन हुआ, पूर्ण विस्थापन हुआ। अगर पूर्ण विस्थापन होता तो यहाँ से पूरी तरह से ये साफ हो जाता, तो साफ है ये, इसमें मौजूद है ना, तो ये आंशिक विस्थापन कहलाता है। क्या कहलाता है? तो इसके फलस्वरूप जो लवण प्राप्त रहा वो कौन सा लवण है? भौष्मिक लवण है। कौन सा लवण है? और इसका रासायनिक नाम क्या है? तो bismuth oxynitrate, bismuth oxynitrate है। ठीक है, कोई दिक्कत? ये हुआ भौष्मिक लवण बनाने की विधियां। हम लोग देखेंगे लवण का पीएच मान। क्या देखेंगे? लवण का पीएच मान। ध्यान से सुनिएगा, पहला में है कि प्रबल अम्ल और प्रबल भस्म, प्रबल अम्ल और प्रबल भस्म के द्वारा जो लवण बनता है उसका पीएच मान सात होता है। कितना होता है? प्रबल अम्ल एवं प्रबल भस्म द्वारा नया अम्ल लवण जो बन के तैयार होता है वो लवण का पीएच मान कितना होता है? या दुर्बल अम्ल, दुर्बल अम्ल और दुर्बल भस्म द्वारा प्राप्त लवण का पीएच मान भी कितना होता है? कोई दिक्कत? दूसरा, तीसरा देखो, प्रबल अम्ल और दुर्बल भस्म, प्रबल अम्ल और दुर्बल भस्म द्वारा बना लवण का पीएच मान सात से कम होता है। सात से क्या होता है? क्योंकि यहाँ शक्तिशाली अम्ल है और कमजोर कौन है? भस्म है, है ना? तो बताओ लवण जो बनेगा वो अम्लीय लवण ना हो जाएगा, और अम्लीय लवण का पीएच मान सात से कम होता है, सात से ज़्यादा तो कम होता है जी। उसके बाद इसका उल्टा, यदि प्रबल भस्म है, प्रबल भस्म और दुर्बल अम्ल द्वारा प्राप्त लवण का पीएच मान सात से अधिक होता है। क्या होता है? सात से क्या होगा? क्योंकि यहाँ पर प्रबल भस्म है और दुर्बल अम्ल है, तो ये दोनों के फलस्वरूप जो नया लवण बन के तैयार होगा वो लवण क्या होगा? भौष्मिक लवण होगा। क्या होगा? और हम लोग जानते हैं कि भस्म का पीएच मान सात से अधिक होता है, इसलिए यहाँ जो लवण बनेगा उस लवण का पीएच मान सात से अधिक होगा। क्या होगा? कोई दिक्कत? चलिए, ये होमवर्क है, निम्नलिखित में अम्ल भस्म और लवण का पहचान कर उनका नाम लिखना है। इसमें सबको पहचान करना है कौन लवण है, कौन अम्ल है, कौन भस्म है, और पहचान करके उसका सामने नाम भी लिख देना है। जैसे मैं यहाँ पर देखिए कॉपर सल्फेट है, है ना, तो ये लवण होता है, यहाँ लिख दें कॉपर सल्फेट और लवण बगल में लिख दें, ठीक है। तो उसी तरह सबको पहचान करके आप लोग को नाम लिख लेना, ठीक है। ये आज का होमवर्क रहा। अब हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे कुछ उपयोगी लवण के बारे में पढ़ेंगे।